हेलो दोस्तों मैं हूँ बैवव और आप देख रहे हैं Bits for Biology तो कैसे हैं आप लोग आप मुझे इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म अनेकैडमी पर फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पर दे रखा है तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा यूनिट 3 का ये पहला चैप्टर सेल दा यूनिट आफ लाइफ चैप्टर नमबर 8 में आ चुके हैं हम पिछले 7 चैप्टर का हमने कुईक रिविजन स्रीज भी देख लिया और क्रैस कॉर्स भी हमने इसका देख लिया तो काफी interesting पार्ट होता है हमारे ये कुईक रिविजन स्रीज इसमें हम speed में CRT की कुईक रिविउ करते हैं और देखते हैं कि कहां से questions पूछे गये हैं और कहां से questions पूछे जा सकते हैं जो question पूछे गये हैं उसको मैंने red sender line किया है जो पूछे जाने की probability है उसको मैंने yellow sender line किया है तो काफी important part है चार से पाच question आते हैं sales से हर साल आते हैं बहुत easy type के question आते हैं और pure NCIT से ही question पूछे जाते हैं तो चली ये start करते हैं हमारे chapter sale structure and functions का ये पहला chapter sale the unit of life तो चली थोड़ा ये fast होगा तो ये जो पहला paragraph है इसमें तो आप reductionist biology सर्फ याद रखना क्या होता है तो जो भी physical chemical approach है कि हम living organism को study करकर जो समझ रहे हैं उसे ही बोलते हैं reductionist biology next हम आगे बढ़ें तो ये जीन रामचंदरन का ये आपका photo दे रखा है इन्होंने ही discovery की थी triple helical structure of collagen ये आप याद रखना next अगर बात करें हमारा chapter start हो रहा है तो इसमें तो आप जानते ही है living और non living दोनों में कौन डिफरेंस पैदा करता है तो जिसके पास sale है जिसके पास basic unit of life है वो living organism उसको बोलेंगे दो तरह के होते हैं unicellular या essential functions of life anything less than a complete structure of a sale does not ensure independent living काफी important ये सब बाते है a structural functional unit होता है किसी वी living organism का sale और सबसे पहले किसी live sale को देखने वाले evil living hawkी थे रॉबर्ट ब्राउन ने निकुलियस के discovery की थी और सबसे पहले sale को देखा था रॉबर्ट हूक ने जो की dead sale था next हम आगे बढ़ें sale theory के बारे में तो स्राइडन और स्वान दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने दिया था sale theory तो sale theory से पूछे जाने वाले सवाल m's में ऐसे भी थे कि botanist थे एक दो botanist और एक botanist और एक geologist दोनोंने मिलकर दी थी sale theory AMU में question पूछा गया था कि swan थे क्या तो geologist थे तो ये दोनों मिलकर इन्होंने एक परपूज किया theory तो theory में कुछ बाते कही गएं कि जितने भी living organism होते हैं सारे sale से बने होते हैं नहीं तो sale के product से बने होते हैं और इसमें ही next rudal virtue का जो कहना आया कि all cells arise from pre-existing cell only cellulize cellulize very important line है इसमें एक खास बार presence of sale वाली unique character of plant cells ये important है हमारा दोनोंने मिलकर sale theory दी sladden और swan ने इसके बाद rudal virtue आया ये important है हमारा portion ये मैंने आपको बता ही दिया next हम आगे बढ़ें कुछ sale का overview अगर हम देखें तो इसमें पता चलता है कि cell में cell wall होते है cell membrane होता है और खास ये कि इसमें nucleus होता है जो कि membrane bond structure है questions यही पूछे जाता है कि कौन सा membrane bond होता है कौन सा non-membranus है कौन सा double membrane है तो अब इसमें खाशा ध्यान देंगे तो आगे हम बढ़ें क्या क्या होता है cell में nucleus होता है nucleus के अंदर chromosome होता है chromosome के अंदर DNA होता है तो sequence में विलकुल इसी तरह चलता है membrane bond होते है जो eukaryotes में होंगे लेकिन membrane bond nucleus नहीं present होते है prokaryote में वहाँ पर nucleoid होता है या genophore बोल सकते है next prokaryote और eukaryote में एक semi fluid matrix होता है जिसे cytoplasm बोलते है cytoplasm के बारे में एक खास बात this cytoplasm is the main arena of cellular activities in both the plants and animal cells question पूछा जा चुका है यांसे next nucleus के अलावे जो eukaryotic cells में और भी membrane organelles है endoplasmic reticulum, gaulgy complex, lysosome, mitochondria, microbodies, vectules खर भूँ सारे हैं और prokaryotic cells में ऐसे कोई भी membrane bond organelles नहीं present होते हैं एक ribosome ही ऐसा organelle है जो कि eukaryote हो चाहे prokaryote हो तोनों में present होता है जो कि non-membranous bond organelle है within the cell ribosomes are found not only in cytoplasm but दो organelle में भी पाया जाता है chloroplast और mitochondria तभी तो बोलते हैं ribosome को organelle within organelle on rough endoplasmic reticulum पे भी होता है इसले वो तो रफ है next annual cells contain other non-membranous bond organelles जिनको centriol बोला गया जो कि cell division में काम आएगा आप तो जानते हैं ना कि cell की size में बहुत ज़्यादा difference होता है तो mycoplasma जो कि सबसे छोटा cell होता है जिसकी 0.3 micrometer length होती है और इसके साथ ही अगर bacteria की बात करें तो bacteria 3 से 5 micrometer तक का होता है और जो ostrich का एग है वो सबसे बड़ा एग होता है नर्व से longest cell होता है rate blood cell का 7 micrometer diameter होता है तो cell का shape जो है बहुत vary करता है जैसा function करता है उसके according उसका shape भी होता है यह कुछ diagram दे रखे हैं इसमें आप याद रखना bike uncave क्यों है क्योंकि surface area बढ़ाने का काम कर रहा है तो कुछ बाते हैं इस अब आपको बता दी गई है पहले ही अब यह हमारा खास portion prokaryotic cell जहांसे एक question की probability हर साल बनती है prokaryotic cell तो होते बड़े छोटे हैं लेकिन division बहुत ही rapidly होता है rapid division होता है सिपर साइज में variation होता है चार तरह के bacteria होते हैं जो के हमने देख लिया है आपने देख लिया है मोनेडा में bacillus, rod-like, aspherical, cocus, commercet, vibrio और aspiral, aspiral ठीक है next हम आगे देखे और questions आपसे यहां से पूछे जाते हैं prokaryotes have a cell wall surrounding the cell membrane except in mycoplasma आपने देखा होगा mycoplasma में तो cell wall present होता ही नहीं है no well defined nucleus prokaryotes में होंगे ही नहीं एक यहां से question पूछा जाता है extra chromosomal extra chromosomal amount of DNA है जो यहां से पूछा जाता है question काफी important है यह part next prokaryotes have something unique in the form of inclusions यह form में यह होता है inclusion body जो मैं आगे बताऊंगा इस अर्फोट माटेरियल होता है एक specialized differentiated form of cell membrane called mesosome mesosome जो होता है इस तरह membrane है तो membrane से इन फोल्डिंग निकली होई है इसको बोलते है mesosome respiration में काफी important role है इसका यह आप याद रखें इसको बोलते हैं इसको पूछा गया है यहाँ से आप याद रखेंगे और ascending procedure के basis पे दो टाइप के होते हैं इसको ग्राम positive एक ग्राम negative सब कुछ मैंने crash course में detail में बदा रखा है यह question आप से इतना ही पूछा जाएगा जितना मैं आप पर बता दिया हूँ और अगर आपको इसमें थोड़ा सा और जानना है तो crash course series आप देख सकते हैं सारा link में एन डिस्रिप्शन में दे रखा है next अगर हम बात करें glycocalyx का जो composition है और thickness में वो difference देखने को मिलता है अगर lose है glycocalyx अगर lose है तो slam layer बोलेंगे अगर thick tough है तो उसको capsule बोलेंगे next अगर बात करें cell wall के बारे में तो cell wall ही safe cell का determine करता है और एक strong structural support देता है कि वो bacteria को bursting और collapsing से plasma membrane तो आप जानते ही है semi permeable membrane होता है similarly a structure to that of eukaryotes prokaryotes और eukaryotes में structurally similar होते है next mesozoom के बारे में आपको बताया ही तो mesozoom के तीन form होते है form of vesicles, tubules और lamely की form में next cell wall formation में, DNA replication में distribution to daughter cells में mesozoom का role क्या होता है तो respiration में आपको बताया है मैंने यह question पूछा जा चुका है है खर बहुत सारे role secretion process में surface rate को increase करने में पूछा गया था भई, यह भी question आ चुका है chromatophores, chromatophores क्या होते है prokaryotes में जैसे cyanobacteria का पिक्जामपल ले लो तो इसमें pigments होते हैं chromatophores के अंदर यह ऐसे pigment भरे होते हैं तो ऐसे pigment होते हैं prokaryotes में, chromatophores में तो यहां दो खास हो गया एक तो chromatophores हमारा important है और एक हमारा mesosome important है दोनों आप याद रखेंगे और जो आप तो जानते ही है bacteria cells का अगर division हो तो तीन पार्ट बनते हैं filament, hook और vessel body बनते हैं तो जो filament होता है सबसे longest portion होता है जो cell surface से बाहर की और होता है फ्लैजला के अलावे पीली और फिंबरी भी होते हैं जिनका motility में कोई रोल नहीं होता है आप याद रखना पीली क्या होते हैं special protein pylene के बने हुए होते हैं फिंबरी जो हैं fibers होते हैं जो की जहरने होते हैं तो उसमें bacteria को attach करने में मदद करता है और host tissue से attach करने में next हमारा important part वे ribosomes दो-तीन बार इससे question पूछे गए हैं यहां से मैं बताता हूँ आगे इन prokaryotes ribosomes are associated with the plasma membrane of the cell ribosomes are the site of protein synthesis very very important next जो हमारा आ रहा है polysome इतनी बार पूछी गई 3-4 बार आज तक पूछी गई है innate exam में होता क्या है इसमें यह बहुत सारे mRNA जो होते हैं single line पर attach होते हैं और जो सारे को मिला कर सारे ribosomes को मिला कर polysome बोला जाता है यह poly ribosome नाम सी पता चल गए polymys बहुत ज़्यादा ribosomes होंगे तो यहाँ पर mRNA जो है और protein में इसका synthesis होता है तो यह हमारा important part है अगे हम बढ़ें इसमें inclusion body के बारे में अगर हम देखें तो inclusion body क्या होता है prokaryotic cells में reserve food material होते हैं यह किसी भी membrane से bonded होते नहीं है एक question पूछा गया है next phosphate granules और sanofascian granules और glycosin granules इस form में inclusion body है store होते हैं अब gas vacuole है कहां होंगे तो blue green में और purple और green photosynthetic bacteria में यह present होते हैं eukaryotic cells के बारे में तो next यही हमें जानना भी है eukaryotic cells जो होते हैं जैसे protease, plants, animal, fungi यह आते हैं eukaryotic cell में इसमें अच्छा एक compartmentalization मिलता है cytoplasm का क्यूंकि इन में membrane bond organs देखने को मिलता है बहुत सारे eukaryotic cells possesses an organized nucleus with a cell nuclear envelop तो यह सब बाते हैं कुछ-कुछ अब सब बातें जानते हों सारी बातें lower classes में पढ़ने की हैं plants and animals are different as the former possesses a cell plant के पास silver होगा plastered होगा, एक large central vacuum होगा जो कि 90% part occupy करेगा which are absent in animal cells और animal cells के पास centriol होंगे जो कि plant cells में देखने को नहीं मिलेगा हमें जैसे यह आप diagram देख रहे हो तो यह diagram आपका plant cell का कैसे पहचान होगा, यह बड़े-बड़े cell wall देखने को मिलेगे और यह आपका animal cell है simple cell membrane आपको देखने को मिलेगा इसमें जितने भी पार्ट है आप देख लेना एक बार जैसे यह आप vacuum देख रहे हो majority of part यह आपको पाई करने का काम करता है तो यह हमारा part cell membrane important part है यह हमारा cell membrane देखें तो cell membrane की जो discovery है वो 1950 के बाद और अच्छे से देखने को मिल पाई क्योंकि invention हुआ था electron microscope का सबसे पहले human rbc में इसे देखा गया और human rbc में देखने के बाद जो बताया गया जो cell membrane होते हैं lipids के होते हैं यहाँ पे जो changes आई है new NCRT में वो भी मैं आपको बता दिया हूँ वहाँ से आप देख सकते हैं नेक्स्ट हम आगे बात करें जो lipids होते हैं वो bilayer में arranged होते हैं lipids are arranged within the membrane with the polar head यह आप याद रखना polar heads होते हैं वो बाहर की तरफ होते हैं outer और जो non polar होते हैं वो inner side में होते हैं क्योंकि उनको aqueous environment से protection चाहिए यह question पूछा जा चुका है यह वाला part यह important है हमारा जो lipid component होते हैं तो membrane के mainly phosphoglycerides होता है phospho, jisco, phospholacithene बोलता है next हम आगे बढ़ें तो protein और carbohydrate का ही में इसमें presence होता है और erythrocyte अगर RBC की बात करने तो उसमें protein 52% होता है और lipid 40% होता है extraction के basis पे दो पार्ट है protein के membrane के protein के integral और peripheral अगर जो अंदर में है membrane के में बरी डाप diagram ही देखो नो यह देखो यह जैसे अंदर में membrane में है और यह बाहर में आपको देखने को मिल रहा है यह peripheral तो यह बाहर वाला होगे peripheral protein और जो अंदर में है integral protein छोटे छोटे येलो दिख रहे हैं वो सिंगर और निकॉलसन ने 1972 में प्रपोज किया था तो यही बात पुछी गई थी एक्जामों में पुछी जाती भी है नेक्स्ट लिपिड का क्वाइसी fluid nature होना क्वाइसी fluid में almost liquid होना तो यही इसे provide करता है कि protein का lateral moment हो सके और fluidity का भी यही कारण है मेजर इसे किया जाता है अब जो fluid nature है membrane का उसके कारण उसकी क्या-क्या फाइदे है function cell growth, formation of intercellular junction secretion, endocytosis और cell division काफी important है next part, most important function तो transport of molecules करना plasma membrane का यही खास function होता है selectively permeable generally होते हैं यह selectively permeable अगर मैं कुछ खास बात बताऊं आपको कि जो passive transport होगा अगर polar molecules है तो वो facilitated diffusion water है तो osmosis neutral solid है तो diffusion neutral solid means non-polar ठीक है तो यह बाते मैं आपको बता चुका हूँ facilitated diffusion में काम क्या है channel का, career का, protein का यह सब का काम आता है active transport में sodium और plus potassium pump यहाँ पे चलता है यह important है इंस में पूछा जा चुका है यहाँ से question next है cell wall हमारे important part है cell wall तो cell wall तो आप जानते ही हो cell wall के बारे में कि absent होते है animals में और plant में यह present होते है non-living होता है rigid structure होते है तो यह खास है outer covering होता है plasma membrane के लिए fungi और plants fungi में क्या होगा kaitin plant को safe देता है mechanical damage और infection से बचाता है cell to cell interaction करवाता है और undesirable macromolecules के लिए barrier का काम करता है algae में क्या है तो algae में जो होते हैं वो cell wall होते हैं और minerals जो cell wall किस्चिज के बने हैं तो cellulose, galactans, manals और minerals like calcium carbonate के बने हुए हैं और वहीं अगर plants में बात करें तो cellulose, hemisillose, pectine और protein के बने हैं और fungi में आपको बता ही दिया है kaitin और जैसे आप देख सकते हो insect वगरा में kaitin कहीं बना हुआ होता है exoskeleton arthropods next जो cell wall होते हैं young plant के जैसे जो primary wall होता capable of growth next cell wall of young plants जो होते हैं वहाँ भी ये growth होता है जैसे जैसे cell mature करते हैं देले-देले छोटा होता चला जाता है next मैं आगे आपको बताओ midi lambda एक खास important part है बहुत बार पूछा गया है question midi lambda ये absentine guard cells तो एक बात एक स्वा मैंने बताया है आपको और इसको pectinease से dissolve कर सकते हैं पूछा क्या जाता है कोशनी आप देखो midi lambda किस चीज की बनी होती है तो calcium pectate की cement layer एक होता है next हम plasmodesmata की बात करते हैं तो plasmodesmata जो है ये cell plate होता है जो की represent करता है middle lamella between the wall of two adjacent cells तो adjacent cell को जोडने का यहाँ पे काम करता है ये हमारा plasmodesmata next हम बात करें endomembrane system के बारे में तो endomembrane system वो system होता है जिसमें coordinated function चलता है function के basis पे आपस में जुड़े होते हैं तो endomembrane system में ये total 4 पार्ट आते हैं endoplasmic reticulum गॉल्जी complex है गॉल्जी body, lysosome और बैक्षो आपस में function इनके common होते हैं जैसे हम पहला पार्ट के देख रहे है endoplasmic reticulum सबसे पहले तो ड्याग्राम पूछी गई endoplasmic reticulum आपको कैसे पहस जानना है जहां पर ribosome होगा मतलई वे rough structure होगा जहां पर नहीं है ये smooth structure है ये question पूछा जा चुका है अब देखो जैसे ये nuclear envelop है और एक extra luminal अब समझ रहे हो ना inside endoplasmic reticulum और citoplasm है next अम बात करें तो endoplasmic reticulum rough क्यों है due to presence of ribosome ribosome के चलते हैं smooth है क्योंकि वहाँ पर ribosome नहीं है RER का काम क्या है protein synthesis करना adjustment करना क्योंकि ये extensive or continuous with the outer membrane of the nucleus मैं आपको पता है ही RER होते है और जो smooth होते है lipid synthesis में का काम होता है और भी astroidal hormones का synthesis करते है next हमारे ये part है gaulzi apparatus scientist के नाम पर नाम पड़े cameleo gaulzi पर 1898 में नो ना discovery किया कुछ इसमें cisterny होते हैं जो की खास होते हैं जो आप पार्ट देख रहे हैं cisterny है आपको याद क्या करना है यहाँ पे जो cis face है cis face क्या होगा वो convex होगा और जो trans face होगा वो concave होगा means जो convex है वो forming face है और जो concave है वो maturing face है आप यह याद रखना दोनों आपस में different होते हैं लेकिन interconnected होते हैं next अगर मैं आपको बताऊ गौल्जी अपरेटस का जो main function होता है वो packaging करने का वो काम होता है modification के बाद major side जो होते हैं formation of glycolipid और glycoprotein का यह करता है होता क्या है जैसे rough endoplasmic reticulum है उसने protein को बनाया protein को cis face से भेज़ेंगे आगे cis face से trans face trans face से vesicles vesicles से lysosum के form में वो बाहर आ जाएगा सेल के बाहर बिल्कुल इसी तरह होता है जो sister नहीं आपने देखा वहाँ पे से modification चल रहा है glycosilation चल रहा है next हम बात करें lysosum के बारे में तो lysosum से जो question पूछी जाती है कि है hydrolitic enzymes यह से कौन से और्गनल में present है तो lysosum में membrane bond होता ही है packaging के बाद आया है यह lysosum और जैसे बहुत सारा hydrolitic enzyme lipase है तो fat के लिए lipids के लिए protease है तो proteins के लिए carbohydrates है तो carbohydrate के लिए एक चीज़ आप यादर रहा है acidic pH पे जनरली काम करता है आपको पुछे कि 8 pH पे काम करेगा तो बिल्कुल नहीं acidic पे काम करना है इसे 6 के नीचे ही काम करना है 5 पे जनरली काम करता है capable of digesting आप देखी लिए next vacuoles vacuoles जो होता है membrane bond a space है यहाँ पे एक tonoplast होता है खास tonoplast का काम क्या होता है कि युँकि ions को ये facilitate करे कि gradient इसमें membrane को maintain करने के लिए जो tonoplast होता है वो single होता है और vacuoles पूरे 90% पाटव को पाई करता है किसे भी sale का तो आप देखी रहे हैं इसमें होता क्या क्या है तो वैसे चीज़ जो हमारे sale के लिए important नहीं है वो होते हैं vacuoles में tonoplast आप याद अखना इसमें और इसमें बाते हैं और Amoeva में contractile vacuoles देखने को मिलता है आपको जो की excreation करेगा और sale में जैसे protist है उसमें food vacuoles है तो engulfing food particles के लिए next हमारा important part mitochondria mitochondria को जब तक आप आप staining नहीं करोगे तब तक उससे नहीं देख पाऊगे तो janus greens हमें sustaining करते हैं mitochondria का जो number है partial variable होता है उसके physiological activity पे वो depend करता है तो इससे बाते हैं sausage shape का होता है cylindrical होता है diameter और length आप याद रखना double membrane होता है अब जानते ही एक outer membrane होता है inner membrane question पूछा जा चुका है labeling के लिए आये थी outer membrane आप देख रहे हैं इसके बाद inner membrane और जो green color का आप देख रहे हैं matrix होता है और इसके बाद दोनों membrane के बीच का जो space है उसको inter membrane space बोलते है kristi जो की surface रे increase करने का काम करता है वो kristi वाला part है हम इसमें आगे देखें तो inner compartment को matrix बोला जा रहा है और outer जो है वो limiting boundary है जो outer होता है वो smooth होता है और पोरस होता है inner membrane जो है उससे kristi निकला है kristi surface से रे increase करने का काम करेगा जो membranes है उनके पास खुद की specific enzymes होते हैं mitochondria का काम aerobic respiration करना और ये they produce silver energy ATP के form में aerobic respiration synergy produce करते हैं इसलिए इसे powerhouse of the cell भी बोलते हैं matrix में ही आपको सब कुछ देखने को मिलेगा single circular DNA भी मिलेगा कुछ आरेने की molecules मिलते हैं ribosomes होगा 70S अब ये 70S का पेचकर याद रखना कि जो organelle में ribosome present होगे वो 70S होगे और ये cytoplasm में जो ribosome होगे वो 80S होगे आप याद रखना division से वो mitochondria जेनरली divide करते हैं next मैं आपको आगे बताऊं आगी हमारा part है plastics next हम देखें plastics plastics का होते हैं plant cells में और aglinoids में present होते हैं pigments के basis पे ये तीन पार्ट हैं chloro, chromo और lycoplast chloroplast होता है उसमें chlorophyll present होते हैं ये तो आप आप जानते हैं simple सी बात है light energy को करेगा trap photosynthesis करेगा next है इसमें kerotenoid pigments भी present होते हैं तो kerotenoid pigments हैं तो generally carotene और genthophylls बगरा इसमें present होते हैं ये fats वो लोगो आप याद रखना इसके बाद जो color provide करेंगे next हमारा leukoplast important है leukoplast clearless plastic होते हैं जिन में nutrients store होता है amyloplast है तो starch को store करेगा जैसे potato में ilioplast है तो oil को store करेगा fat को alleroplast है तो protein को आपको याद आना चाहिए alleron layer जो की important part है ये आपको बताया है morphology of flabbing plants में ये हमारे diagram है chloroplast का तो simple सी चीज outer membrane ये भी double membrane होता है granum आप देख रहा है ये पूरा granum का part है thalakoid है और astromalemly जो दोनों को जोडने का काम कर रहा है mesophyll cells होते हैं lens shaped के generally ये जो safe है chloroplast का oval है spherical है, disquiet है, even ribbon-like होता है और इसमें ये आप diameter याद रखना और generally एक cell में generally 20-40 per cell में mesophyll cell का जो नंबर है 20-40 होता है, climatomas के याप पर एक cell में एक मिलता है mitochondria के ही तरह double membranous होता है ये generally ये inner chloroplast membrane होते हैं less permeable होते है the space committed by the inner membrane of the chloroplast astroma वहाँ matrix था, तो यहाँ astroma है इसमें thalakoyds present होते हैं thalakoyds के यह arranged रहेंगा stock में तो इसको grana बोलते हैं हम यहाँ पर flat membranous stack होते हैं question पूछा गया है thalakoyds सारा arrangia stack इसको grana बोल रहे हैं next astroma lambri आपको मैंने दिखाया ही astroma में क्या होगा engines present होते हैं carbohydrate और proteins के synthesis के लिए होगा क्या और? इसमें DNA molecules होंगे, ribosome होंगे और इसके अलावे 80s होगा cytoplasm और 70s argon जो कि मैं आपको बताया जो chlorophyll के pigments होते हैं वो thalakoyds में present होते हैं यह हमारा next important part ribosomes के बारे में ribosome के बारे में आपको बताया है मैंने organal within argon बोला जाता है granular structure है जोर्स ब्लगनेंट डिसकबरी की थी proteins और ribonucleic acid इसका composed होता है कोई भी membrane इसमें होते नहीं ucarot में 80s और procarot में 70s यहाँ पर 7 वर्ग यूनिट है जो कि sedimentation coefficient है यह directly और indirectly यह density और size का measurement है तो 70 और 80s ribosome 200 units के बने हुए होते हैं 70s है तो 50 plus 30 का बना हुआ 80s है तो 60 plus 40 का तो जो दूनों यह से जोडने का काम काम कर रहा है यहाँ पर magnesium काम कर रही हाद रगनाव next हमारा important part cytoskeleton तो cytoskeleton क्या है filamentous proteinis structure है जो कि cytoplasma present होता है जो कि cell को एक framework त्यार करने का काम करता है जिसको cytoskeleton बोलते है mechanical support के लिए motility के लिए और एक question पुछा जाता है maintenance of the shape of the cell के लिए आपको मैं बता दूँ need का सब्सक्री important topic है favorite topic है cytoskeleton इससे बहुत question पूछे जाते हैं तो अब यह इस पे थोड़ा focus करना इसे कोई भी part है micro filaments, micro tables सब मैंने बता रखा एक्स्ट्र पार्ट जो इसके है crash course में next यह आप देख रहे हैं यहाँ पे हमारा part silio और flasla के बारे में यहाँ पे आप देख रहे हैं तो यह हमारा जो part है electron micrograph का है यहाँ पे diagrammatic representation यहाँ पे किया गया तो यहाँ पे आपको inter-dublet breeze microtubule यहाँ पे present है यह जो दो आपको देखने को मिल रहे हैं तो central microtubule total कितने होगे तो दो है तो 9 plus 2 का यहाँ पे arrangement चलता है next मैं बात करूँ तो दो central tubule को breeze जोडने का काम पर यही सब चीज़े यहाँ पे लिखी हुई है cilia और flasla के बारे में तो पहली चीज़ तो hair like odd growth होता है पूछा जा चुका है question prokaryotic bacteria जो होते हैं उसमें flasla होता है और structurally different होता है वो eukaryotic flasla से plasma membrane से cover होता है core को exonim बोलते हैं 9 plus 2 का यह arrangement is में होता है next जो central tubules होते है breeze के द्वारा connect हैं central सिद आपने दीखा है radial spoke आपको मैंने बताया ही linker से यह connect होते हैं जो दोनों cilia और flasla होते हैं central like a structure basal body से वो arise होते हैं ठीक है next बात करते हैं centrosum और centrioles के बारे जो दो centrioles होते हैं आपस में perpendicular होते हैं cartwheel के जैसा structure का formation करते हैं cylindrical structure है without membrane या प्याद अगना amorphous pericentriolar material से इसमें मौझूद होता है miss इसको separate नहीं किया जा सकता है आगे हम बात करें इसमें tubulin protein होता है ठीक है तो इसमें यह सब आते हैं और कुछ मैं आपको बताऊं तो इसमें hub होता है as spokes इसमें present होते है hub कैसा है central proteinis part होता है as spokes कैसा है तो spokes जो connection होता है hub और peripheral tubes को radial spokes है और arrangement जो microtubles का है वो 9 plus 0 का है और जो formation of basal body और cilia phleasla तो central का function जानी रहे हो यह plant cells में absent होते हैं और spindle fibers का formation करना में help करते हैं during cell division in animals यह important part थो इसका next हम देखें nucleus के बारे में तो nucleus को Robert Brown ने discover किया था 1831 में nucleus के बाद nucleus को basic dice से करते है और इसको नाम दिया गया chromatin जो की flaming ने इसके discovery की थी इस important part है next हमारा है part interface interface nucleus वो part जब nucleus divide ही कर रहा होता है उसको बोलते हैं interface highly extended और elaborate nucleoprotein fibers called chromatin next nuclear matrix होता है spherical body nucleolai यह का खाश है हमारा next दोनों जो membrane के हुए double membrane है तो दोनों के बीच का जो space होता है आप यह diagram पूरा देख सकते हो next है तो पर nuclear space है तो उसका diameter आप याद हम दोनों के बीच का space जो है 10 to 15 nanometer और जो outer membrane है यह remains continuous with endoplasmic reticulum आपको मैंने वहीं पर बताया RER से होता है यह जिसमें ribosomes BR है तो direct साफ यहाँ पर नहीं लिखा है लेकिन RER यह है आपको समझना चाहिए next यह तो RNA और protein molecules का एक दूसरे से direction आना जाना लगा रहता है nucleus cytoplasm में और जैसे more than one nucleus per se लगर है इसकी अगर बात है जैसे बहुत साथ आ सकते हैं समबाद करें nucleoplasm के बारे में तो nuclear matrix होता है जिसमें nucleolus और chromatin present होते है nucleolus एक a spherical structure होता है जो जहां की active ribosomal RNA synthesis इतनी बार question पुछी गई है या पी ज़रूर याद रगना कि RNA synthesis कहा होता है तो nucleolus के अंदर nucleolus अगर option में नहीं है तो nucleoplasm अप लगाना और दोनों option में है तो आप nucleolus लगाओगे ठीक है protein synthesis के काम आता है chief role है nucleolus का यह अदराइबोजोम का formation करना आगे हम बढ़ें ये part interface nucleus जो होता है lose होता है nucleoprotein fibers chromatin हैं और जैसे ही condense करता है तो chromosome का formation करता है chromatin में DNA basic protein होगा histone बगारा और non-histone proteins भी present होता है also RNA भी present होता है एक खास बात है कि एक जो single human cell होता है उसमें 2 meter लंबा DNA होता है जिसमें कि 46 chromosome present होता है next हम आगे बात करें every chromosome essentially has a primary construction जिसको centromere जिसको centromere बोल रहे है disc-recept structure जो कि kineto-course है जो कि आपका diagram में आपका दिखा रख रख रहा है next centromere के basis space के chart type है अगर centromere middle में है तो इसको बोल रहे है metacentric अगर centromere थोड़ा middle से दूर है तो इसको sub-metacentric बोल रहे हैं अगर close to end है तो acrocentric बोल रहे हैं पूछा जा चुका है तो वो टर्मिनल पोजिशन पर है अब जो question पूछा गया 2018 NEET में वो question पूछा गया shape के बारे में तो आप shape सब का याद रख लो जो metacentric होते हैं वो V shape के sub-metacentric L shape के acrocentric J shape के और telocentric I shape के तो V L J I का formation यह होता अगर आप यहाँ पर देख सकते हो next हम last यहाँ पर बात करें last यहाँ पर satellite के बारे में यहाँ पर बात बताई गई है non-astating होता है secondary construction होता है यहाँ पर constant location पर उसको यहाँ पर satellite बोगए छोटा से एक fragment होता है micro body के बारे में to micro body जो होता है membrane bound होता है और इसमें enzymes होते है plantarine में दोनों में यह present होता है और यहाँ पर एक चीज़ बताई गई है mitochondria help in oxidative phosphorylation ATP बनाने में काम करता है generation of ATP और इसके अलाबे अगर कुछ आप extra जानना चाहते हो तो भी मैंने crash course में बता रखा है crash course में मैंने उतना ही बता रखा है जितना question exam पूछा जाता है पढ़ने को तो बहुत लंबी चलती है sale biology लेकिन इसमें काफी है जो crash course series मैंने 6 पार्ट में इसके बता रखे है और यह quick revision series भी आपका NC80 से ही complete होता है तो इसी तरह आपने questions तो सारे लगा ही रखे होंगे chapter number 8 तक इसके बाद हम अगली relation बात करेंगे bio molecules की तो thank you for watching this video have a nice day